तो आईए friends, मैं आपको practically करके दिखाता हूँ कि यदि हमारे brakes फैल हो जाते हैं असी की स्पीड पर तो किस तरीके से हम कार को कंट्रोल कर सकते हैं जब भी आपके brake फैल सोंग तो सबसे पहले इस बात कर जहां डखे कि हम पैनेक ना हो और एक बार इमिडेटली एक से दो सेकंड में इमिडेटली ब्रेक पेडल पर पाऊ मार कर देखें कभी कभी ब्रेक्स इस तरीकी से आ जाते हैं यदि एक दो सेकंड में ब्रेक पेडल पर हैं एंजन प्रेकिण और हैंडद ब्रेक सबसे पहले हम इंजन ब्रेकिं का यूज करते हुए आप देखें किस तरीके से इसको इरोकर रोप करें हैं फोर्त geheir में चलतेवी कार को आप अपनी अपने हैंड़ ब्रेक को आपने अाधा किचे ले जे इस तरीकेसर इस से नैच में आ जाएगी चुकि काड़ी की स्पीड ज्यादा है और गेर हमने बहुत छोटा सेकंड गेर में कार को ले ली है तो एंजन इसे स्पीड को रेजिस्ट करेगा और स्पीड काफी हद तक काम हो जाएगी अब इस सिचुवेशन में हम अपने हैंड ब्रेक को फूरा खीज दे हैं और आप पाएंगी कि आपकी कार इमेडिटली सेफली वही के वही रुक गई है वो भी सिर्फ आठ सेकंड में आईए मैं आपको प्रक्टिकली करके लिखाते हूं इस कार को असी की स्पीड पर लेके जा रहा हूं और आपको रोक के दिखाऊंगा कि किस तरीके से हम इस इस टेकिक को यूज कर सकते हैं मुझ जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि हम आलमूस्ट असी की स्पीड पर आ गये हैं अब यदि हमारे ब्रेक्स फेल हो जाते हैं तो हमारे फिर्स स्टैप हमें हैं अपना हेंड ब्रेक हाफ अपलाई करना है यहाँ मैं अपने hand brake को आधा लगाता हूँ और immediately third gear second gear डालने के बाद थोड़ा सा जख लगेगा, गाड़ी slow हो जाएगी और अब इस speedway मैं से यहाँ पर car को रोग देता हूँ इस तरीके से friends आपने देखा कि सिर्फ 8 second में हमारी car अपनी की जगह पर आकर रुख गई safely I hope आपको इसकी ज़रुद ना पड़े लेकिन in case अजिदी आपको ज़रुद पड़ती है तो आप इसको यूज कर सकते हैं इसकी आपका भी खाली समय में प्रैक्टिस भी कर सकते हैं जब इमर्जेंसी हो तो आपको परिशान ना होना पड़े उम्मीद है फ्रैंड्स आपको यह जानकरी बहुत अच्छी लगी होगी हमसे जुड़े रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना